आज इस वीडियो में हम प्राकल्पना निर्माण में आने वाली प्रमुख कठिनाइयों के बारे में चर्चा करेंगे। कभी-कभी प्रश्न ये पूछ लिया जाता है कि प्राकल्पना निर्माण में आने वाली प्रमुख कठिनाइयों की विवेचना कीजिए। इस प्रकार से प्रश्न आता है, क्योंकि प्राकल्पना का निर्माण करना, प्राकल्पनाओं को बनाना कोई सरल कार्य नहीं है और इसे बनाने में जो महत्वपूर्ण जो कठिनाइयाँ आती हैं, जो प्रमुख कठिनाइयाँ जो आती हैं, वो दो रूपों में आती हैं। एक तो सैद्धांतिक ढांचे से संबंधित और दूसरी है अध्ययन प्रणालियों से संबंधित। तो ये दो प्रकार की प्रमुख रूप से प्राकल्पना निर्माण में कठिनाई अनुसंधानकर्ता को फेस करनी पड़ती हैं, उसके सामने आती हैं। तो यहाँ हम पहले बिंदु के रूप में देखते हैं कि सैद्धांतिक ढांचे से संबंधित आने वाली कठिनाई। और सैद्धांतिक ढांचे से संबंधित जो कठिनाई है उसमें जो मुख्य रूप से जो कठिनाई आती है वो है स्पष्ट ढांचे की अनुपस्थिति। इसका तात्पर्य यहाँ ये है कि कई बार अनुसंधानकर्ता के सामने ऐसी स्थिति आ जाती है जहाँ अनुसंधानकर्ता को विषय से संबंधित सिद्धांतों का ज्ञान नहीं होता है, तो उस स्थिति में वह एक उपयुक्त प्राकल्पनाओं का निर्माण करने में अक्षम रहता है। और जहाँ तक है ये बात नए विज्ञान, जो आधुनिक जो विज्ञानों के संदर्भ में यह बात अधिक खरी उतरती है। कहने का तात्पर्य यहाँ ये, ये, ये है, हम ये कह सकते हैं कि जब तक अनुसंधानकर्ता को जिस अध्ययनरत जो ढांचा है जिसका वो अध्ययन करना चाहता है, जिस समाज का अध्ययन करना चाहता है, जिस संस्था का अध्ययन करना चाहता है, तो उस संस्था के बारे में, उस संस्था के ढांचे के बारे में जब तक उसको ज्ञान नहीं होगा तब तक वो उससे संबंधित प्राकल्पनाओं का निर्माण नहीं कर सकता है। तो ढांचा क्या है, किन किन इकाइयों से मिलकर बना है, उन इकाइयों के क्या प्रकार हैं, उनकी संरचना में क्या महत्व है, वो किस रूप से वहाँ काम कर रही हैं। तो जब तक अनुसंधानकर्ता इससे अनभिज्ञ रहेगा, जब तक वह उससे संबंधित प्राकल्पनाओं का निर्माण ढंग से नहीं कर सकता। कर लेगा, लेकिन वो प्राकल्पना जो होगी वह हम कह सकते हैं कि कारगर सिद्ध नहीं हो पाएगी। तो स्पष्ट ढांचे की जहाँ अनुपस्थिति होती है, स्पष्ट ढांचे के बारे में जहाँ अनुसंधानकर्ता को ज्ञान नहीं होता है, जानकारी नहीं होती है, वहाँ प्राकल्पना के निर्माण में उसको कठिनाई का सामना करना पड़ता है। अगला बिंदु इसमें है कि ढांचे के तार्किक एवं कुशल प्रयोग का जहाँ अभाव होता है, वहाँ भी अनुसंधानकर्ता के सामने प्राकल्पनाओं के निर्माण में कठिनाई आती है। यहाँ हम कह सकते हैं कि यदि सैद्धांतिक ढांचा मान लो उपलब्ध है, किंतु प्राकल्पना निर्माण में उसका प्रयोग तार्किक एवं कुशलतापूर्वक करने में अध्ययनकर्ता मान लो अक्षम है, वो सक्षम नहीं है, तब भी सही प्राकल्पनाओं का निर्माण वो नहीं कर सकता है। यानी कहने का तात्पर्य यहाँ यह है कि एक मान लो ढांचा भी उपलब्ध है जिसका वो अध्ययन करना चाहता है, लेकिन जब तक अनुसंधानकर्ता कुशल नहीं है, योग्य नहीं है, वह उससे संबंधित संपूर्ण ज्ञान नहीं रखता, जब तक वह उससे संबंधित प्राकल्पना का निर्माण नहीं कर पाएगा। तो ये कुछ सैद्धांतिक ढांचे से संबंधित आने वाली कठिनाइयाँ हैं। अब अगले नंबर दो के रूप में हम यदि देखें तो वो है अध्ययन प्रणालियों से संबंधित कठिनाई। अध्ययन प्रणालियों से संबंधित कठिनाई भी कुछ अनुसंधानकर्ता के सामने, शोधकर्ता के सामने उपस्थित होती हैं और उसका जहाँ तक हम देखें तो वर्तमान वैज्ञानिक ज्ञान एवं जो अनुसंधान की जब बात करें, प्रणालियों की बात करें, तो इनमें बहुत अधिक वृद्धि हुई है, जिनके बारे में सभी को जानकारी होना भी आवश्यक नहीं है। तो आज सामाजिक संबंधों का अध्ययन एवं अभिव्यक्ति जहाँ तक गणितीय सूत्रों के माध्यम से की जाने लगी है, कंप्यूटर द्वारा अध्ययन में मदद ली जाती है। तो यहाँ यह आवश्यक है कि प्राकल्पनाओं के निर्माण में अध्ययनकर्ता अध्ययन प्रणालियों को भी ढंग से ए, ए, समझ ले, सीख ले, तो वो उससे संबंधित हम कह सकते हैं कि सही प्राकल्पनाओं का निर्माण कर सकता है।
जिससे क्या है, उसके अध्ययन में समय, श्रम और धन की भी, धन की भी बचत हो पाती है। मान लीजिए हमने प्राकल्पना का निर्माण कर लिया, लेकिन आज जो वर्तमान की स्थिति हम देखें तो कोई भी शोध कार्य हो, कोई भी डेटा कलेक्शन या डेटा का वर्गीकरण विश्लेषण की जब जब बात आती है तो हम कंप्यूटर के माध्यम से उस काम को करते हैं। तो जब कंप्यूटर का ज्ञान हमारे पास में नहीं है, कंप्यूटर हम नहीं जानते, उसकी कार्य प्रणाली को हम नहीं ठीक तरह से समझेंगे, तो जब तक हमने जो प्राकल्पनाओं का जो निर्माण किया है तो वे प्राकल्पनाओं से संबंधित तथ्यों के बारे में वहाँ हमको समस्या आएगी। तो यह कहने का तात्पर्य है कि जब तक अध्ययन प्रणालियों से संबंधित भी जानकारी हमारे पास में नहीं होगी, जब तक हम प्राकल्पनाओं का निर्माण भी ढंग से नहीं कर सकते। क्योंकि जैसे जैसे विज्ञान में नई नई परिवर्तन आ रहे हैं, विज्ञान प्रगति की ओर अग्रसर है, तो वहाँ प्रणालियाँ भी बहुत सारी हो गई हैं, बहुत सारी पद्धतियाँ हैं अध्ययन करने की। तो उन पद्धतियों के बारे में भी अनुसंधानकर्ता को संपूर्ण जानकारी का होना आवश्यक है। और संपूर्ण अध्ययन प्रणालियों से संबंधित उसके पास में जानकारी है तो उनसे संबंधित वह प्राकल्पनाओं का निर्माण भी कर सकता है कि उसको पता है कि किस प्रकार के हमारे तथ्य होंगे, किस प्रकार की हमारी जानकारियाँ होंगी, किस प्रकार से हम उनका संकलन करेंगे, किस प्रकार से हम उनका वर्गीकरण विश्लेषण करेंगे, तो वह अनुसंधानकर्ता जो अपने उद्देश्य में सफल सिद्ध हो सकता है। इसके अलावा हम कुछ और परेशानी, कुछ और कठिनाइयाँ अनुसंधानकर्ता के सामने आती हैं, जिसमें कुछ हम कहें देखें तो जैसे घटना की परिवर्तनशीलता। हम जैसा कि देखते हैं कि सामाजिक घटनाएँ जो होती हैं वो परिवर्तनशील हैं। आजकल आज कुछ है तो कल कुछ है, तो ये परिवर्तनशीलता भी प्राकल्पनाओं के निर्माण में एक बाधा पैदा करती है। और हम सामाजिक घटनाओं की जब विशेषताओं की बात करते हैं तो सामाजिक घटनाओं की एक विशेषता भी है कि कि वे हमेशा परिवर्तनशील रहती हैं। जो स्थिति आज होगी वह कल नहीं होगी, कल इसमें परिवर्तन आ जाएगा, कल इसमें बदलाव आ जाएगा। मानव के विचार विश्वास जो आज हैं वो कल नहीं रहेंगे, उसकी भावनाओं में परिवर्तन आ जाता है, उसकी मनोवृत्तियाँ बदल जाती हैं। तो उनके बारे में अनुसंधानकर्ता को एक अनुमान लगाना बड़ा कठिन कार्य हो जाता है। तो कठिन कार्य हो जाता है इनसे संबंधित क्यों वो कब क्या कब बदल जाए, क्या परिवर्तन आ जाए, क्या बदलाव आ जाए, तो वहाँ उसके सामने बड़ी एक सटीक अनुमान लगाना उसके बारे में उसके सामने कठिनाई पैदा करता है। जहाँ तक हम मानव संबंधों की बात करें तो मानव संबंधों को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं एवं उनके जो हम कहें कि पारस्परिक जो संबंध हैं वो भी बदलते रहते हैं और में भी बदलाव आता रहता है, वो भी संबंध हमेशा एक जैसे नहीं रहते हैं।
तो उनके बारे में भी अनुसंधानकर्ता को प्राकल्पना के निर्माण में एक कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, बहुत बड़ी हम कह सकते हैं कि सामाजिक अनुसंधानकर्ता के सामने ये समस्या आती है कि परिवर्तनशील होने के कारण, घटनाओं की परिवर्तनशीलता होने के कारण वह सटीक प्राकल्पनाओं का निर्माण ढंग से नहीं कर पाता है। अगले बिंदु के रूप में यदि हम देखें तो यहाँ अध्ययन सॉरी अध्ययनकर्ता का पक्षपात। ये पक्षपात जो है ये भी प्राकल्पनाओं के निर्माण में बाधा पैदा करता है। तो प्राकल्पना निर्माण में एक हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी कठिनाई है, जहाँ अध्ययनकर्ता की अभिनति या इसका पक्षपात या इसका पूर्वाग्रह यदि उसमें शामिल हो जाता है या किसी घटना के प्रति वो भावात्मक लगाव रखता है, तो उसके द्वारा जो उससे संबंधित जो प्राकल्पना का निर्माण किया गया है वह दोषपूर्ण एवं अवैज्ञानिक ही रहेगी, उसमें वैज्ञानिकता का गुण नहीं आएगा। तो एक ये एक बहुत बड़ा कारण है जब अध्ययनकर्ता का पक्षपात या उसकी अभिनति या उसके दिमाग में कोई पूर्वाग्रह हैं और वो पूर्वाग्रहों को साथ में लेकर या पूर्वाग्रहों के से ग्रसित होकर वो किसी प्राकल्पना का निर्माण करेगा तो वो वस्तुनिष्ठ प्राकल्पना नहीं होगी, वो निष्पक्ष नहीं होगी। और उसके आधार पर जो वो तथ्यों को एकत्र करेगा, संकलित करेगा, तो वे तथ्य भी उस अनुसंधान कार्य के लिए निरर्थक ही साबित होंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, ये भी एक बहुत बड़ा हम कह सकते हैं कि यहाँ पक्ष है कि अनुसंधानकर्ता में जब पक्षपात की भावना आ जाती है, वह निष्पक्ष नहीं रह पाता, वह वस्तुनिष्ठ नहीं रह पाता। वस्तुनिष्ठ रह के जब प्राकल्पना का निर्माण नहीं करता है तो यहाँ इस प्रकार की कठिनाइयाँ सामने आती हैं। एक बिंदु और है जो इसे मिलता जुलता ही है कि सजातिवाद या समूह केंद्रितता, ये भी एक इसका कारण है। जहाँ हम कहें कि दूसरों की तुलना में जब अनुसंधानकर्ता अपने समूह, जाति, प्रजाति के प्रति उसके जो मन में एक संवेदनशीलता और भावात्मक जो लगाव होता है, जिससे भी वह प्राकल्पनाओं का ढंग से निर्माण नहीं कर पाता है, ये भी उसके यानी एक अच्छी प्राकल्पना बनाने में उसके सामने बाधा पैदा उत्पन्न करते हैं।
और इसी को हम सजातिवाद या समूह केंद्रितता के रूप से जान, में जानते हैं, जहाँ व्यक्ति का अपने समूह के प्रति, जाति के प्रति जहाँ एक लगाव होता है, एक अलग तरह की भावना जब पैदा हो जाती है, एक तरीके का एक पूर्वाग्रह पैदा हो जाता है, तो ये सभी कुछ ऐसी घटना हैं जो अनुसंधानकर्ता को एक सही प्राकल्पना निर्माण करने में बाधा पहुंचाती हैं। जहाँ तक ऐसी दशा में जो एक व्यक्ति अन्य समाजों और समूहों की जहाँ तक बात करें, अन्य संस्कृतियों की बात करें, तो जब वो उनसे तुलना करता है तो अपने समाज, समूह और संस्कृति को के बारे में उसमें एक श्रेष्ठता की भावना पैदा होती है। और जब ये श्रेष्ठता की भावना पैदा होती है तो वो प्राकल्पना का जो निर्माण करता है उसमें भी वो बाधा पैदा करता है। ऐसी स्थिति में प्राकल्पना का निर्माण व्यक्ति का जो कह सकते हैं कि स्वयं का जो पक्षपात है उसमें आना स्वाभाविक हो जाता है। इस संदर्भ में पी वी यंग ने कहा था कि प्राकल्पना के निर्माण के समय अध्ययनकर्ता को कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए और उन बातों के बारे में वो कहते हैं जिसमें पहली बात की वो बात करते हैं कि अनुसंधानकर्ता की तीक्ष्ण दृष्टि होनी चाहिए। पी वी यंग ने एक अपने जो विचार व्यक्त किए हैं कि ये जो कठिनाइयाँ आती हैं उन कठिनाई को हम किस तरीके से दूर कर सकते हैं, तो उसमें वो कहते हैं कि अनुसंधानकर्ता की तीक्ष्ण दृष्टि होनी चाहिए। दूसरी बात वो कहते हैं नियंत्रित कल्पना शक्ति तथा रचनात्मक चिंतन होना चाहिए। और तीसरी बात वो कहते हैं कि सैद्धांतिक ढांचे की उपलब्धता तथा उसका ज्ञान अनुसंधानकर्ता को होना बहुत आवश्यक है। तो ये तीन चीज़ें यदि अनुसंधानकर्ता के पास में होगी तो उसके सामने यह प्राकल्पना निर्माण में कठिनाई नहीं आएगी और वह प्राकल्पनाओं का निर्माण ठीक ढंग से कर सकेगा। तो आज ये प्राकल्पना वाला संपूर्ण पूरा जो अध्याय था वह समाप्त होता है। धन्यवाद।